नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel Gyan academy classes में। दोस्तों, मैं आपका दोस्त और होस्ट मनोज नाथ आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज अपने बात करने जा रहे हैं राजस्थान के एकीकरण की। ये राजस्थान का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें एग्जाम में 100% एक क्वेश्चन आता ही आता है। तो चलो दोस्तों, अब अपने बात करते हैं राजस्थान के एकीकरण की। तो सबसे पहले जब अपने एकीकरण की बात करते हैं दोस्तों, तो हमें ये जानना जरूरी है कि क्या हुआ था, कैसे है। तो दोस्तों, जो राजस्थान का पूर्ण एकीकरण है आपका 1 नवंबर 1956 को हुआ था दोस्तों। और ये कितने चरणों के अंदर हुआ था? तो ये दोस्तों 7 चरणों के अंदर हुआ था। अब क्वेश्चन ये उठता है कि 7 चरणों में हुआ था, अच्छी बात है, पर कितना समय लगा उसके लिए? तो उसके लिए दोस्तों अपना 8 वर्ष 7 माह और 14 दिन का अपने का समय लगा था इसके अंदर। जब एकीकरण किया गया था उस टाइम राजस्थान के अंदर कितनी रियासतें थी या कितने ठिकाने थे या केंद्र शासित प्रदेश थे? तो राजस्थान के अंदर उस समय पे 19 रियासतें थी दोस्तों अपनी, और 3 आपके ठिकाने थे, एक आपका केंद्र शासित प्रदेश था दोस्तों। अब ये चीज तो जान ली अपनों ने। अब ये भी जानना जरूरी है कि उस वक्त सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी और सबसे छोटी रियासत कौन सी थी। तो सबसे बड़ी रियासत की बात करते हैं दोस्तों, तो जनसंख्या के अनुसार जयपुर सबसे बड़ी आपकी रियासत थी, क्योंकि उसकी जनसंख्या थी 30 लाख थी। और सबसे छोटी की बात करें तो जनसंख्या के अनुसार आपकी जो शाहपुरा है रियासत थी उसकी 16,000 जनसंख्या थी, यानी सबसे छोटी रियासत आपकी शाहपुरा और सबसे बड़ी आपकी जयपुर जनसंख्या के आधार पर। तो उस समय पे एक शर्त रखी गई थी कि अगर कोई भी रियासत है उसकी आपकी आमदनी है वो 1 करोड़ रुपए है राजस्व उसका, और उसकी जनसंख्या 10 लाख है, तो वो या तो स्वतंत्र रह सकते हैं या किसी अन्य रियासत के अंदर वो विलय कर सकते हैं। तो इस शर्त को पूरा करने वाली 4 रियासतें थी। एक दोस्तों आपकी थी बीकानेर, एक आपकी जयपुर, एक आपकी जोधपुर, एक उदयपुर। तो ये 4 रियासतें थी दोस्तों जो इस शर्त को पूरा करती थी। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं कि जो विलय पत्र था उस पर किसने हस्ताक्षर किए। तो दोस्तों उस पे आपकी जो बीकानेर रियासत थी उसके सादुल सिंह जी जो महाराज थे उन्होंने 7 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हस्ताक्षर किए। और सबसे अंतिम विलय पत्र पे किसने हस्ताक्षर किए क्वेश्चन आता है, तो धौलपुर रियासत थी उसने हस्ताक्षर किए थे। तो उसके उदयभान सिंह जी थे, उन्होंने 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इस पे हस्ताक्षर किए। अब दोस्तों अपने जानते हैं कि रियासतें कितने भागों में डिवाइड थी, कितनी श्रेणियां थी। तो उसके अंदर सबसे पहले बात करते हैं तो जो एकीकरण से पूर्व भारत 3 श्रेणियों में बंटा हुआ था, ए बी सी। जो ए श्रेणी थी वो अंग्रेजों के द्वारा शासित प्रदेश थे दोस्तों, और उसका जो प्रमुख था वो गवर्नर जनरल कहलाता था। तो इसके 2 थे अपने, एक तो मद्रास और मुंबई, ये आपका ए श्रेणी में थे। बी श्रेणी की बात करें तो इसमें छोटी छोटी जो रियासतें थी संघ बना रखे वो आती हैं। तो जो उनके अंदर जो प्रमुख है उसको कहा जाता था दोस्तों राज प्रमुख, जिसके अंदर एमपी और आपका राजस्थान यानी अपना प्यारा राजस्थान है वो आता है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं सी श्रेणी के। तो जो सी श्रेणी थी वो चीफ कमिश्नर के प्रांत थे। ये 2 प्रांत थे भारत में, एक तो आपका अजमेर था, एक आपका दिल्ली था दोस्तों। और अगर बात करते हैं मुस्लिम रियासत की, तो उस समय दोस्तों 2 मुस्लिम रियासतें थी। एक तो अपनी राजस्थान के अंदर एक तो टोंक रियासत थी आपकी, एक गुजरात के अंदर पालनपुर। ये दो मुस्लिम रियासतें थी उस वक्त। अब दोस्तों आगे बात करते हैं कि भारत के अंदर कितनी रियासतें थी। तो दोस्तों भारत में उस वक्त पांच सौ बासठ रियासतें थी और सबसे बड़ी थी वो तो थी आपकी दोस्तों हैदराबाद और सबसे छोटी थी आपकी शाहपुरा। अब अपने जो सातों चरण है दोस्तों उनके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला आपका चरण है वो है मत्स्य संघ। तो ये मत्स्य संघ था आपका 18 मार्च 1948 को बना। अब इसमें कैसे बना वो बात करते हैं। तो दोस्तों अब मैंने लिखा A B C D plus नीम का ठिकाना। इससे क्या मतलब है अभी आप समझ जाएंगे। देखो ए से आपका हो गया अलवर, बी से भरतपुर, सी से करौली, डी से धौलपुर और नीम का थाना यानी नीमराना। तो ये अपने चार आपके रियासतें थी और एक अपना ठिकाना था, चार प्लस एक। तो इसमें कैसे कैसे थी वो देखते हैं। तो ये दोस्तों आपका अलवर रहा रियासत, मैंने करंट के हिसाब से बनाया है मैप ताकि आपको अच्छी तरह से याद रहे। तो ये दोस्तों आपका अलवर हो गया, ये आपका ए से अलवर हो गया, बी से भरतपुर हो गया, सी से करौली हो गया और डी से धौलपुर हो गया। तो ये अपना पहले हो गया दोस्तों मत्स्य संघ। अब मत्स्य संघ थे, अब इसकी मत्स्य संघ बात कर ली, अब आगे इसमें क्या था वो देखते हैं। तो मत्स्य संघ था दोस्तों, इसका जो नाम था वो के एम मुंशी थे, उनकी सलाह पे यानी उनकी सिफारिश पे इस मत्स्य संघ का नाम रखा गया। तो उस जो सबसे पहले मत्स्य संघ है उसके जो राजप्रमुख की बात करते हैं तो राजप्रमुख थे उसके उदयभान सिंह थे, जो कि किसके थे, धौलपुर के थे आपके। और उसके बाद बात करते हैं दोस्तों प्रधानमंत्री की। तो जो मत्स्य संघ है इसके प्रधानमंत्री थे आपके शोभाराम कुमावत। उसके बाद राजधानी दोस्तों अलवर, अलवर आज भी एनसीआर के अंदर शामिल हुआ हुआ है। तो अपने समझ सकते हैं कि अलवर का, का उस टाइम पे भी राजधानी अलवर को ही उन्होंने रखा अपने मत्स्य संघ की, यानी काफी उस टाइम पे भी महत्व था आज से सत्तर साल पहले और आज भी काफी है ही। उसके बाद उद्घाटनकर्ता की बात करें तो वी एन गाडगिल यानी नरहरि विष्णु गाडगिल, इन्होंने इसका उद्घाटन किया था दोस्तों। ये अपना दोस्तों मत्स्य संघ हो गया। I hope कि मत्स्य संघ आपका क्लियर हो गया। अब अपने आगे बात करते हैं। अब दूसरे नंबर पे बात आती है दोस्तों पूर्व राजस्थान। पूर्व राजस्थान 25 मार्च 1948 को बना था। तो इसके लिए एक ये ट्रिक बनाई गई है दोस्तों, देखने में आपको थोड़ा सा लग रहा है पर अभी देख पढ़ोगे तो इजी हो जाएगा आपको, क्योंकि नौ रियासतें थी, एक ठिकाना था, तो उसको याद करने के लिए अपने बनाया है। तो इस पे लिखा है बाबू की झाड़ू को प्रताप टोस्ट दिखावे, यानी जो बाबू है, अब इसका एक स्पेलिंग जो अपने बनाई है, बा से आपका हो गया बांसवाड़ा, बू से हो गया बूंदी, की से हो गया किशनगढ़, झा से हो गया झालावाड़, डू से हो गया डूंगरपुर, को से हो गया कोटा, प्रताप से हो गया प्रतापगढ़, टो से हो गया टोंक और स से हो गया शाहपुरा। दिखावे मतलब काट दिया, इसका कोई मतलब नहीं, याद करने के लिए है। जैसे टॉस करते हैं ना अपने उसको लिए, तो आप इसको याद कर सकते हो कि बाबू की झाड़ू है वो प्रताप को टॉस दिखा रही है, ठीक है। अगर बागड़ी में हो तो कोई दिक्कत है ही नहीं, हिंदी में याद करना है तो बाबू की झाड़ू प्रताप को टोस दिखा रही है। और कहाँ दिखा रही है, कुशलगढ़ ठिकाने में। कुशलगढ़ ठिकाना कहाँ है आपका, बांसवाड़ा के अंदर। तो दोस्तों ये अपनी नौ रियासतें और एक अपना ठिकाना हो गया। जो तीन ठिकाने बात की थी, दो ठिकाने अपने कर लिए, पहले नीमराना कर लिया, अब कुशलगढ़ कर लिया, अब आगे अपने थोड़ी देर में लावा ठिकाना वो भी कर लेंगे। अब इसमें क्या था आगे बात करते हैं। तो जो पूर्व राजस्थान था आपका 25 मार्च 1948 को बना था दोस्तों। तो इसके जो प्रमुख थे, राज प्रमुख थे, वो कौन थे, भीम सिंह।
तो देखो कोटा की बात करते हैं, यहाँ पे कोटा आ गया तो कोटा को ले लिया, कोटा के भीम सिंह आ गए, प्रधानमंत्री आपके गोकुल लाल असावा आ गए, राजधानी आपकी कोटा आ गई, उद्घाटन करता आपका वी एन गाडगिल आ गए दोस्तों। अब इसकी मैप की बात कर लेते हैं। ये करंट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा बनाने की कोशिश की, जैसे आपका ये भीलवाड़ा एरिया है, भीलवाड़ा ऊपर अजमेर का, तो किशनगढ़ शाहपुरा अपनों ने यहाँ देख लिया। टोंक अभी भी आप देखते हो, टोंक है, टोंक के नीचे बूंदी है, बूंदी के नीचे कोटा है, फिर झालावाड़ है, तो ये आपके छह हो गए। ये नीचे वो सेम ही है आपका है, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, ये तीन अभी भी मैप के अंदर आप देखते हो। यहाँ पे थोड़ा आपका चित्तौड़गढ़ आ जाता है, ये बीच में फिर खाली एरिया आ जाता है। तो उसके अकॉर्डिंग मैप से अपने को थोड़ा सा माइंड में छवि रहे, इसलिए अपने मैप का यूज किया। पहले मैप में अपने चार बन गए, चार आपको याद होंगे। ऊपर सबसे पहले आपका Alwar, A B C D, A से अलवर, बी से आपका भरतपुर, सी से करौली, डी से धौलपुर हो गया था, ठीक है। अब उसके बाद में ये आपकी नौ रियासतें आ गई। तो इसमें एक कुशलगढ़ ठिकाना है, वो बांसवाड़ा में है, वो ऑलरेडी है इसमें, इसलिए मैंने दिखाया नहीं है। अब दोस्तों आगे बात करते हैं संयुक्त राजस्थान की। तीसरे नंबर का जो चरण था, तो तीसरे नंबर का चरण था ये दोस्तों 18 अप्रैल 1948 को हुआ। जो तीसरा चरण था दोस्तों, इसके अंदर क्या था आपका पूर्वी राजस्थान, जो भी उन्होंने पीछे किया है दोस्तों, पूर्वी राजस्थान, ये ये नौ रियासतें, प्लस इसमें उदयपुर एक एक्स्ट्रा ऐड और हुआ है, तो उदयपुर ऐड हो गया, तो ये संयुक्त राजस्थान हो गया। तो इसमें कौन थे आपके राज प्रमुख भूपाल सिंह उदयपुर आ गया, तो उदयपुर हो गया आपका इसके अंदर। प्रधानमंत्री बात करें तो माणिक्यलाल वर्मा जी हो गए। राजधानी की बात करें तो आपका उदयपुर हो गया दोस्तों। उद्घाटन करता इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू हो गए। उन दो के अंदर तो वी एन गाडगिल थे, इससे पंडित जवाहरलाल नेहरू हो गए। अब वो मैप की बात करते हैं तो वो सेम मैप रहेगा दोस्तों अपना, ये आपके पूर्वी राजस्थान वाला, और प्लस एक उदयपुर ऐड और हुआ है, तो इसको अपने अलग कलर दे दिया थोड़ा उदयपुर, इसको अलग लिख लिया अपनों ने उदयपुर। तो इस प्रकार से दोस्तों अपना तीसरा हो गया संयुक्त राजस्थान। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों चौथे चरण की। चौथे चरण का बना था आपका वहद राजस्थान। तो वहद राजस्थान दोस्तों ये आपका बना था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को बना था। तो इसमें क्या था, जेजेबी का लावा ठिकाना, ठीक है, तो लावा ठिकाना प्लस संयुक्त राजस्थान, दो चीज तीसरे नंबर का चरण था आपका, जो तीसरे नंबर का चरण था वो वो ऐड हो गया इसके अंदर। तो इसमें क्या बन गया आपका, जे से क्या हो गया, जे से आपका जैसलमेर हो जाएगा, जे से आपका जोधपुर हो जाएगा, जे से जयपुर हो जाएगा, बी से बीकानेर हो जाएगा। ये देखो दोस्तों, जे से जैसलमेर हो गया आपका, जे से जोधपुर हो गया, जे से जयपुर हो गया, बी से बीकानेर हो गया, और प्लस लावा ठिकाना हो गया। और इसके अंदर साथ में कौन सा आ गया, तीसरा नंबर आपका चरण आ गया। तो इसके अंदर दोस्तों ये मैप देखो, ये वो सेम अपना तीसरा चरण आ गया। तो तीसरा चरण के अंदर ये, क्योंकि दूसरा चरण आ गया आपका नीले वाला, ये उदयपुर था, ये आपका तीसरा चरण आ गया, और ये चौथे के अंदर ये चार ऐड हो गए आपके। बीकानेर, देखो करंट के हिसाब से रखें अपने, जो लेटेस्ट के अंदर अपने मैप देखते हैं, बीकानेर दिखता है, फिर जैसलमेर, फिर जोधपुर, फिर जयपुर। बीच वाले पोर्शन को खाली छोड़ दिया क्योंकि नागौर आ जाता है यहाँ पर, फिर आपका इधर आपका अजमेर आता है। इस तरह से इसको खाली छोड़ दिया ताकि एक आइडिया रहे, पिक्टोग्राफी मेमोरी बन जाए। तो इसकी वृहद राजस्थान की बात करें तो राज प्रमुख थे दोस्तों, इसमें मान सिंह जी थे। मान सिंह जो सेकंड है वो जयपुर के हैं, वो थे। प्रधानमंत्री आपकी हीरालाल शास्त्री जी थे। और राजधानी की बात करें तो दोस्तों जयपुर आपकी राजधानी हुई। उद्घाटनकर्ता दोस्तों इसमें वल्लभ भाई पटेल हो गए। पहले दो के अंदर तो वी एन गाडगिल थे, फिर पंडित नेहरू आए, अब उसके बाद आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल जी आ गए। यहाँ पर आपके महाराज प्रमुख बन गए। महाराज प्रमुख समझ लो आप उस टाइम के एक किस्म के राष्ट्रपति हो गए। महाराज प्रमुख थे ये भोपाल सिंह बनाए गए और उदयपुर के, और ये एक ही बनाए गए थे महाराज प्रमुख, और जो कि अंतिम समय तक जब सातवां चरण पूरा पूरा हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक, तब तक ये ही भोपाल सिंह ही रहे थे। उसके बाद अगर इस जो कमेटी थी, इस पे किस कमेटी पे इसका रखा गया, तो पी सत्यानारायण राव कमेटी थी दोस्तों, उसके द्वारा इसको एकीकरण किया गया। और जो जयपुर था, जयपुर को राजस्थान की राजधानी बनाया गया। और उसके अलावा उदयपुर था, उदयपुर को, उदयपुर के अंदर दोस्तों आबकारी विभाग को रखा गया। कोटा के अंदर दोस्तों कस्टम को रखा गया। जोधपुर में हाईकोर्ट को, आज भी हाईकोर्ट जोधपुर में है आपका दिख रहा है। बीकानेर को शिक्षा के लिए, शिक्षा के लिए रखा गया। तो इस प्रकार दोस्तों चौथा चरण रहा और इसके आधार पर 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाते हैं, वो इसी बेस पे बनाते हैं दोस्तों, इसके आधार पे। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं पांचवें चरण की। तो पांचवा चरण है दोस्तों संयुक्त वहद राजस्थान, ये 15 मई उन्नीस सौ उन्नीस को, उन्नीस सौ उनचास को बना। तो इसमें क्या हुआ, इसमें वहद राजस्थान प्लस आपका मत्स्य संघ कौन सा था, पहला था, और वहद राजस्थान कौन सा, चौथा था। तो इसमें वो याद करो, देखो ये आपका पहला चरण हो गया इधर वाला, ये आपका दूसरा हो गया, बाबू की झाड़ू प्रताप को टॉप्स दिखावे कुशलगढ़ के ठिकाने में, तो वो हो गया दोस्तों। उसके बाद तीसरे में उदयपुर ऐड हो गया था। चौथे के अंदर आपका ये बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर और जयपुर वाला जे जी जी बी वाला और रावा ठिकाना वाला, तो इस प्रकार से दोस्तों आ गया। तो इसमें कौन सा था, इसमें किस कमेटी के आधार पर इसको ऐसे जोड़ा गया, आपकी शंकरदेव कमेटी थी उसके आधार पर इसको जोड़ा गया। राज प्रमुख थे दोस्तों वो आपके मान सिंह सेकंड थे, वो थे। प्रधानमंत्री आपकी हीरालाल शास्त्री जी थे। राजधानी आपकी जयपुर थी। महाराज प्रमुख जो पहले ही कहा गया था कि अंतिम समय तक जब एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक आपके भूपाल सिंह रहे थे उदयपुर के। अब दूसरा बात करते हैं छठे चरण की। तो छठा चरण है दोस्तों जिसको राजस्थान संघ भी कहा जाता है, ये 26 जनवरी 1950 को बना था। तो इसके अंदर क्या हुआ, आपका पांचवा चरण प्लस आधा सिरोही। आधा सिरोही क्यों कह रहे हैं, क्योंकि दोस्तों आधा जो आपका आबू था वो मुंबई को मिला दिया गया था और जो दिलवाड़ा था वो गुजरात में मिला दिया गया था। तो जब ऐसे कर दिया गया तो उस वक्त क्या किया गया, गोकुल भाई जो भट्ट थे उस वक्त के नेता थे, उन्होंने इसका विद्रोह किया। उसके बाद में वापस मिला दिया गया था, वो अगले वाले सातवें चरण में मिला दिया गया था, पर पहले एक बार गुजरात में मिलाया गया था दिलवाड़ा को और आबू को मुंबई में, सातवें में राजस्थान में मिलाएंगे। तो उस वक्त क्या चेंजेस आए, उस वक्त दोस्तों आपका प्रधानमंत्री जो नाम से अपनी बात कर रहे थे इतनी देर, वहां पर अब मुख्यमंत्री हो गया। और प्रथम आपके मुख्यमंत्री कौन थे, हीरालाल शास्त्री, वो मनोनीत थे। और राज प्रमुख वही सेम मान सिंह सेकंड। और सातवें चरण की बात करते हैं जो अंतिम चरण है दोस्तों, आपका वर्तमान जो स्वरूप अपने देख रहे हैं, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। इस वक्त क्या हुआ, आबू देलवाड़ा, जो भी पीछे बात की थी, आबू को जो मुंबई को दे दिया, देलवाड़ा को गुजरात को दे दिया था, वो वापस इसमें आ गया। प्लस अजमेर मेरवाड़ा केंद्र शासित प्रदेश, एक केंद्र शासित प्रदेश अपने स्टार्टिंग में दोस्तों बात की थी, अजमेर मेरवाड़ा ये वही है। प्लस सुनेल टप्पा, ये एमपी का था दोस्तों, इसको राजस्थान में मिला दिया गया। और जो राजप्रमुख आपका पद पहले बनाया हुआ था, जो मान सिंह सेकंड ने अपनी बात कर रहे थे जो लास्ट में, तो राजप्रमुख है उसका पद को समाप्त कर दिया गया दोस्तों, उसकी जगह राज्यपाल का पद है दोस्तों वो सृजित कर दिया गया। उसके बाद राजस्थान के प्रथम राज्यपाल की बात करें, गुरुमुख निहाल सिंह जी जो थे उनको प्रथम राज्यपाल नियुक्त किया गया। उसके बाद में आपकी बात करते हैं सीएम, तो उस वक्त दोस्तों आपके सीएम बने थे मोहनलाल सुखाड़िया। और जो कोटा का सिरोंज प्रांत था दोस्तों, यानी कोटा का जो सिरोंज प्रांत था वो एमपी में मिला दिया, और एमपी का सुनील टप्पा जो अपने यहाँ पे बात की है पहले ही, वो राजस्थान में ऐड कर दिया। तो इस प्रकार से दोस्तों राजस्थान का जो वर्तमान स्वरूप है वो आ गया। वर्तमान स्वरूप ऐसा नहीं था, उस वक्त करीबन 25 ही जिले होते थे, 26वां जिला बनाया गया था 1 नवंबर 1956 को। अब उन जिलों की भी बात कर लेते हैं आगे। तो दोस्तों आपका 26वां जिला बना था अजमेर 1956 को, 1 नवंबर 1956 को आपका अजमेर बनाया गया था। उसके बाद 27वां जिला कौन सा बना, 1982 के अंदर दोस्तों धौलपुर को बनाया गया, और वो बनाया गया 15 अप्रैल 1982 को। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में 3 जिले बनाए गए, बारह, दौसा, राजसमंद। ये ऐसे इसलिए लिखे हैं क्योंकि नामकरण ऐसे ही है। 28वें पे 12 बना, 29वें पे दौसा बना, राजसमंद 30वें पे बना। ये बना दोस्तों आपको 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर बात करें तो हनुमानगढ़, गंगानगर से काट के हनुमानगढ़ को बना दिया गया आपका 31वां जिला, तो ये बना 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को दोस्तों। उसके बाद दोस्तों उन्नीस सौ सतानवे को करौली बनाया गया, करौली बना आपका 32वां जिला दोस्तों, ये बना 19 जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को दोस्तों। और अंतिम जो 33वां जिला है वो आपका दोस्तों प्रतापगढ़ बना 2008 के अंदर, 26 जनवरी 2008 के अंदर आपका ये अंतिम जिला बना। तो हाल फिलहाल के अंदर दोस्तों राजस्थान में 33 जिले हैं। तो किस प्रकार से दोस्तों ये 33 जिले बने, पूर्व में रियासतें थी वो कैसे थी, वो अपने दोस्तों इस पार्ट में जाना। इस प्रकार दोस्तों आई थिंक आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। और फिर भी थोड़ा सा ये टॉपिक अगर थोड़े से परेशानी आपको लग रही है तो 2-3 बार आप दोस्तों इस वीडियो को देखें तो आपका डेफिनेटली आपका जो, अ, डाउट्स हैं वो आपके क्लियर हो जाएंगे। और फिर भी कोई डाउट हो तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में दोस्तों आप टाइप कर सकते हैं मुझसे, या फिर ईमेल कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल, अ, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अन्य के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.